हरर महादेव जय मातादी मातारानी की क्रपा से आप सभी बहुती मस्त होंगे अभी तक आपने नव रात्री में कुछ किया या नहीं किया बस नव रात्री में आप एक काम कर लिजी अखन सुहागन के लिए जी हाँ बहनो अगर एक कारी आपके द्वारा नव रात्री में कर आपको मातारानी हमेशा अखन सुहागन का वर्धान देती है। तो इस कारी को करने के लिए आपको क्या करना है किन सामगरी की आउशक्ता होगी आप वीडियो को अंतक जरू देखिये। मंदिर में रखकर आना है आप के संब्सक्राट का तो आपके गर में में इसके लिए नौकम्याओं को गरमने बोजन के दो करके उनका पूजन करना है कन्याओं को सप्रेम भोजन कराना है कि बास सभी कन्याओं को आपको लाल चुनड़ियां जरूर ओडानी है इससे अखंड सोभागी अपना बना हुआ रहता है और उन्हें कुछ दक्षिना या फल फ्रूट इत्यादी दे करके आप सप्रेम वि पिछियां, टीका, मांग बने का सिंदूर, काजल, पायर, इत्यादी जो सामगरी आपको मिल जाए इसके अंदर लाल चुनड़ियां होना अतियावशक है बस जो आपको मिल जाए वो सामगरी लेकर के आपको माता रानी के किसी भी सवरुप मंदिर में बेट सवरुप दे क आना है और आपको यही सामगरी सुहागन इस्त्रियों को भी भेट में देना चाहिए जिस से मातारानी अति प्रसन होती है और अखंड सोभाग की वरती हैने का आशिस देती है तो यह कारी जरूर हर सुहागन को करना चाहिए और यह कारी हम नौरात्री में तो करी सकते हैं नौरात्री के बाद भी इन कार्यों को किया जा सकता है जिससे हमारा घर खुशों से भरा हुआ रहता है आपको वीडियो पसंद आईए हो तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करिए ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करिए